बागपत की बड़ौत कोतवाली पुलिस के हाथ एक बड़ी सफलता हासिल हुई है, जहां पुलिस ने लाखों रुपए का धान चोरी करने वाले ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि ट्रक ड्राइवर फतेहपुर से धान का ट्रक भरकर हरियाणा के करनाल ला रहा था। इसी दौरान ड्राइवर ने कोतवाली बड़ौत क्षेत्र में पहुंचकर लाखों रुपए का 33 टन धान चोरी कर लिया और खाली ट्रक को वो कटवाने के लिए मेरठ के चोर बाजार जा रहा था, जिसके बाद ट्रक मालिक की शिकायत पर मामले की तफ्तीश में जुटी बड़ौत पुलिस ने आरोपी ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया और उसकी निशानदेही पर हाईवे के पास जंगलों से आधा धान बरामद कर लिया है।
फतेहपुर से करनाल जा रही थी जी धान जी।
क्या था उसमें? तो क्या हुआ है फिर?
उसमें ये अपना ड्राइवर ड्राइवर ने वो चोरी करवा दिया, माल उतार दिया, गाड़ी कटवाने का वो कर रहा था।
कहाँ पे उतारा है?
ये बड़ौत में ही
कितना माल था उसमें?
तैंतीस टन।
माल पता लग गया कहाँ है?
हाँ माल का आधा पता लगा, अभी आधा पूरा कन, कन्फर्म नहीं हुआ, पूरा पूरा आगे नहीं है।
फतेहपुर से एक धान का ट्रक था, जिसको ड्राइवर लेकर के जो करनाल जा रहा था, वो बड़ौत में आकर के उसने दो जगह उसमें से धान की बोरी उतार दिया। ये बात मालिक को किसी अपने दूसरे ड्राइवर से पता चली तो मालिक उसका आ गया है, थाने पर लोग तहरीर दे रहे हैं और जो धान उतारा उसकी बरामदगी का प्रयास किया जा रहा है और आगे विधिक कार्रवाई की जाएगी।
फिलहाल पुलिस ड्राइवर के अन्य साथियों की गिरफ्तारी के लिए तलाश कर रही है और बाकी धान को बरामद करने के प्रयास में जुटी हुई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बागपत से विवेक कौशिक की रिपोर्ट।